नमस्कार, कैसे हैं, आप थोड़े शेल शॉक लग रहे हो, ये कॉंग्रेस पार्टी ने क्या कर दिया, कैसे कर दिया, अच्छा, ये सी के कारण है ये, अच्छा, जादा लोग आ गया है, ने देखे, आज हम बड़ी इंपोर्टन चीज़ के बारे में आपको कहना चाहते हैं, पहली बार, हमने नोट किया, कि चुनाओ के समय, प्रधान मंत्री ने, होम मिनिस्टर ने, और फाइनेंस मिनिस्टर ने, स्टॉक मारकेट पर टिपनी दी, प्रधान मंत्री ने, दो तीन बार, चार बार, देश को कहा, कि स्टॉक मार्केट तेजी से आगे बढ़ने जा रही है होम मिनिस्टर ने सीधा कहा कि चार जून को स्टॉक मार्केट आस्मान में जाएगी लोगों को खरीदना चाहिए और यही मैसेज फाइनांस मिनिस्टर ने दिया तो यह यह क्रोनोलिजी है अमिच्छा कहते हैं बाइश शेर्स बिफॉर फॉर्ट जून उननिस में नरेंदर मोदी जी कहते हैं स्टॉक मार्केट विल ब्रेक रेकोर्ड उन जून फॉर्ट फिर अठाइस में को रिपीट करते हैं फर्स जून मीडिया जूटे एक्जिट पोल रिलीज करती है बीजेपी का ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था वो उनको 220 सीट दे रहा था तो यह इंफोमेशन बीजेपी की लीडर्स के पास था इंटेलिजन्स एजन्सीज ने 200 और 220 के बीच में सरकार को बताया था कि उनकी सीट सारी हैं थर्ड जून को स्टॉक मार्केट सारे रेकोर्ड तोड़ देता है और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडर राउंड चला जाता है अगला स्लाइड दिखाई दर तो यह देखिए 31st में मैसिव स्टॉक अक्टिविटी मौर दें डबल वाट वस देर उन 30th मौर दें डबल वाट वस देर उन 29th 28th यह देखिए यह कौन लोग है यह वो लोग है जो जानते हैं कि कोई न कोई घपला हो रहा है हजानों करोड रुपे यहाँ पे इन्वेस्ट होया फोरण इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्ट किया है और उसके बाद 30 लाख करोड रुपे का लॉस होता है किसका लॉस होता है रीटेल इन्वेस्टर्स का लॉस होता है तो यह जो आप देख रहे हैं, हिंदुस्तान की stock market की history का सबसे बड़ा scam है. और इसके बारे में हम कुछ सवाल पूछना चाहते हैं. पहला सवाल, पहला सवाल, pulley प्याओत प्याओंअ, विए जए क्या धुछ सवालों पर मेंने पूछना चाहते हैं, हैं जाबर इसके बारे मिद्ग नेूना मिद्ना चाहते हैं, अजिगूं, हैं जए ब करोण घ्ने हम को the same business group which is also under SEBI investigation for manipulating stock market third what is the connection between the BJP the fake exit pollsters and the dubious foreign investors who invested one day before the exit polls were announced and made a huge profit at the cost of five crore families we demand a JPC into this we are absolutely convinced that this is a scam somebody has made thousands of crores of rupees at the cost of Indian retail investors and the Prime Minister and the Home Minister have given an indication to buy and this is a criminal act so we demand today a joint parliamentary committee to investigate this in Hindi in I will tell you that the Prime Minister has given the country's advice to the people who did the investment advice and the 5 crore families who invested them they did the home minister ने स्टॉक खरीदने का आदेश क्यों दिया दूसरा दोनों इंटव्यूज जो किये गए थे वो अधानी जी के जो चैनल्स हैं उनको दिये गए थे उन पर सेभी का इंवेस्टिगेशन हो रहा है तो उन चैनल्स का क्या रोल है और पीजेपी के बीच में जो फेक पोल्स्टर्स हैं और यह जो फॉरण इंवेस्टर्स हैं इनके बीच में क्या कोई रिष्टा है और अगर रिष्टा है तो क्या है हम जेपी सी चाहते हैं हम इंवेस्टिगेशन चाहते हैं और देश इसकी सच्चाई जानना चाहता है लानेवाद शुक्रिया राहुल जी थे मुलाइबग आपी थैंब को पष्ट त्रीके से्पिनुटि में हुपुकण matar ग्रहमंतरी कहते थे अब प्रैमलची संजे आज रहूँ जीमे देश को पर को सब्छाया है इसके ओपर अगर आपके सवाल हैं तो एक एक करखे आप पुचहेंगा I haven't said the chronology in English so I will say the chronology in English 13th May 2024 the Home Minister says buy shares before 4th of June this is a clear indication to retail investors and others to buy stock 19th May for the first time and then repeatedly until 28th May the Prime Minister says that the stock market is going to break records on 4th June finally on 4th June completely fictitious exit polls are released these investors are given a completely wrong impression and on the 3rd of June as we all know the stock market breaks all records and then crashes on the 4th June whoever has made money has made money as the stock market rose and also as the stock market crashed and we are interested in having a joint parliamentary committee a JPC to investigate the role of the Prime Minister the role of the Home Minister role of BJP members and also those people who have done these fake exit polls and finally we want to understand who are the people these foreign investors who did these trades so we want an investigation for that thank you Rahul Ji yes Sanjay Rahul Ji this is a broader issue than just the Adani issue it is connected to the Adani issue but this is a much broader issue this is directly the Prime Minister of India Home Minister who are privy to data on actual election results who have IB reports who have their own data who are advising retail investors to buy stock this has never happened before and by the way the Prime Minister has never commented on stock market before this this is the first time the Prime Minister has commented very interestingly and multiple times one after the other saying that stock market is going to boom stock market is going to boom stock market is going to boom and at the same time he has information that the exit polls are wrong he has information that he knows what is going to happen because he has IB data and he also has his own party data thank you for being a big कई चैनलों ने मिलकर यह सब चीज़ किया है जिसरे चैनल के लोगों को गुमराह किया है जितरे से सहर बजैर में सारा कुछ हुआ है जी निए उसने परके इस मामले को अथा आयक और पता है और आपके कहने का सीधा आर्थ है कि आदानी को इसका फाइदा उठाने के लिए दिया गया है नहीं मेरा कहने का यह अर्थ है कि उसमें आदानी involved हो सकता है मगर यह आदानी से बहुत बड़ी चीज है इसमें BJP के सबसे बड़े नेताओं ने कहा है Retail Investors को Message दिया है कि आपको Stock खरीदना चाहिए उनके पास Information थी कि Exit Pools गल्प हैं उनके पास Information थी कि BJP को Full Majority नहीं मिलने वाली है और वो जानते थे 3 जून को और 4 जून को क्या होने वाला है कितने का 30 लाग करोड का नुकसान हुआ है 30 लाग करोड रुपे का नुकसान हुआ है और 1000 लाग करोड रुपे का चुन हुए लोगों को फाइदा हुआ है और हम Inquiry चाहते हैं प्रधान मंत्री पर Home Minister पर जिन्होंने Exit Poll किया उन पर और यह जो Foreign Investors हैं उन पर आशेमिन करेंदा हुआ है से प्यो्स्पान, यंगर नग्याज कर दो हम चयाखड, अजर्टर्वा हम ट तेर झाव्यार्ट का रखानी हीजिया? यजल भास इ Zuschv Nikki this is based on... प्रिवह कोई साथ खाल्या गोट प्रिव्ट एफ खाल्या भी जार्व थे कि अफट एंद अफ था प्रिव। संजीश रहुझ जढ़गी से लिवार हुझ को खाल क में आजीश को अट अटोंगे पूस प्राम जो कुंधें, स्रीव पड़त अटने और चानों यडिल से अट प्राम मिनिस्टर उवार इब प्राम कि एट एट जीए this एट अटोल को आट ऑट देग देवगा कर एंट एट एट एड जो इटू एट एट ग्या अटी करेट आट जोज एक्र एट ऑट एट ए इन अट एस बीए अरक वीजुट के मुटनिते चाहिए प्रिजियुट कि एपनपर्ण सबस्क्राइब और तरह रिखेया है, कि ने भी पूद खार रेत्क चाहिए पुडन्सेटियुट प्रफसर चाहिए मुटने को रहते हैं? और इसके शेर उसके बाद Ruby भी बेचह भी गहे है। इस इंफुल नुट कमप्री का भी हो ही इस जायरे में आना चाहिए आपको लगता ह। हमारा कहना है कि यहां पर बड़ा क्लियर है कि स्कयाम हुआ है। प्रधान मंत्री ने डाइरेक्टली कहा है होम मिनिस्टर ने डाइरेक्टली कहा है इंडिकेट किया है जनता को कि स्टॉक मार्केट उपर जाएगी होम मिनिस्टर ने तो साथ कह दिया कि खरीजना चाहिए और जब Prime Minister और Home Minister और Finance Minister रहती बाज करते हैं तो उसका reaction आता है लोग उसको believe करते हैं तो बिल्कुल clear है कि इन तीन लोगों ने कहा है ये भी clear है कि इनको मालुम था कि result 400 का नहीं है 300 अभी नहीं है तो ये हम पता लगाना चाहते हैं उसमें आप जो कहरो हो भी शामिल है रहाँ जी ब्रहमेप्रिकाश्ट दुवे इंडिया डेली लाइप से मेरा सवाल ये है कि जो आपने बताया है इसना बड़ा इसक्राम है पहले भी आपने कई मामले उठाए हैं जेपीसी की मांग पहले नहीं मांगी गई है तो क्या आपने का ये अपराधिक मामला है क्या खोर्ट में जाएंगे या पुलिस में शिकायद दर्च करेंगे क्योंकि आपके रहे बहुत बड़ा घोटाला है ये प्रिया मैंने भी आपको बोला हम जेपीसी डिमांड कर रहे हैं अगर नहीं बागते हैं तो क्या पुलिस में शिकायद दिया है फाइनांस मिनिस्टर ने इंडिकेशन दिया है अधानी जी के चैनल्स के थूँ इंटर्वीज किये हैं और फाइनली लोगों ने इन्वेस्ट किया है लोगों ने financial action लिया है, companies ने share खरीदें इसी विशेपर, एक मिनिट एक मिनिट इसी विशेपर, इस stock market घोटाले पर ही हम सवाल ले रहे हैं मौशमी, इसी विशेपर कीजिए कर बास एक मिनिट आ रहो, आ रहो राहुल जी, एक एक कर कर के आ रहो राहुल जी, हम लोग ने पहले भी देखा है, कि आप लोग ने कई बारी जब session होता है तो सकता पक्ष और विपक्ष आमने सामने होता है, JPC की मांग होती है और session पर session washout हो जाते है और जनता का पैसा waste होता है ये तो भीजेपी की लाइन है तो क्या, नहीं मतलब जनता का पैसा के session washout होता है आप ऐसी T-shirt ले लोना है मैं आपको दे दूँगा उनका वो symbol दे दूँगा, ये उनकी लाइन है सवाल आपको पसंद नहीं है, वो अलग बात है सवाल मुझे बहुत पसंद आ रहा है इस तरह से उंग्ली उठाने के जरुवत नहीं है आप चेक्ट लग रहा है, मुली आप सवाल पूछे ना आपको भी जैरम साब ये बोलना चाहिए गलत बात है मेरा बच ये सवाल था कि JPC की मांग पे कई बारी काम का च्ठप हो जाता है कि आपको लगता है कोई और भी रहा ब्रुक शड़क की रहा एक की यार करता है क्योंकि ये आम आजमी का पैसा है हम जनता को एक reality बता रहे हैं कि यहाँ पे clearly एक scam हुआ है यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने इंडिकेट किया है यहाँ पे Home Minister ने Indicate किया है, यहाँ पे Finance Minister ने Indicate किया है Normally BJP के यह position होती है कि जब भी हम कोई समुद्दा उठाते हैं तो हम Parliament का Time Waste कर रहे हैं वही position आपने अपनाई है इसलिए मैंने आपसे कहा कि देखिए आप BJP के position ले रही है Reality Reality यह है कि हम JPC करवाएंगे अब opposition में बहुत ज़्यादा ताकत है बहुत ज़्यादा strength है और पूरा जो Parliament की situation है वो बदल गई है जैनेंजर लेकिन यह जो आम निवेशक है देश भर के जिनका तीसला करोड डूबा है उनमें करनाटक के तेलंगाना के हमाचल के तीज रूख होगे तीनो राज्यों में आपकी सरकार है क्या राज्य की जो जाट इजनसी है उसके जरिये आप जो उन राज्यों के निवेशकों का कम सकम पैसा डूबा है यह जो आप पूरे निक्सस की बात आप कर रहे है गुम्राज करने की बात कर रहे है क्या वहाँ से वहाँ सोचा जा सकता है सोचा जा सकता है बद ऐसी चीज के लिए शायद JPC सही होदार होगा